अगले महिने SSC के फॉर्म निकलने वाला है, भर देना हम बता देंगे तुम भरे थे पिछला बात है, क्यों? हम बता देंगे इस पर भर देना हाँ परना ना? इस बार तो भुखा बार तो परोगे ने ने अभी रूम पे नहीं है, अभी कोचिंग आया हुए है नहीं लेकिन वो बैंक वाले एक्जाम का तो एक महीने बात भी चलताएगा नहीं इस पर हो जाएगा माँ, हाँ इस पर हो जाएगा, हाँ पैसे हैं ना? अरे आप लोग चिंदा मत किजिए, आप लोग अपना ख्याल रखिए, जी, जी पणा क्या वो लुमा को, कि कुछ ठीक नहीं है, एक गरेब माबाप दिन डात मेहनत करके, जैसे तैसे पैसा कमाके, अपने बच्चों को कोचिंग कराता है ताकि उसके बच्चे बैंकिंग, रेलवे या किसी अच्छी जगा नौकरी पा सके और वो भिरोजगार आदमी, उसी तंगी हालत में फॉर्म भरता है, पैसे बचाता है, दिन डात मेहनत करता है किसी दूसरे शहर जाता है, बस या ट्रेन में धग्ये खाके, लटक के, एक्जाम देने के लिए तो भी आप जाहिए, फिर पता चलेगा प्लेटफॉर्म पे सोता है, खाना नहीं खाता है, क्योंकि पैसे ही नहीं है, और उसी में बचाने भी है और फिर एक्जाम के तीन-चार दिन बाद ये पता चलता है, कि पेपर तो लीक हो गया या फिर पेपर जिसने खरिदा उसको नौकरी मिल गई मतलब भूग तो होगी हम, और जिम्नेदार सरकार मतलब आप एक तरफ ये कह रहे हैं, कि हम युवाओं को नौकरी देंगे वादे करते हैं, और दूसरी तरफा पेपर लीक कराके हमारे गरीबी, मेहनत और ब्रुजगारी का मजाग उडाते हैं फिर रडियो पर कहेंगे, युवाओं हमारे देश के भविशे हैं जूटे वादे, नकली इरादे